हरियाणा Congress की गुटबाजी के कारण एक बार फिर से संगठन की लिस्ट अटक गई है, जिसका बहुत लंबे वक्त से इंतजार था। दो दिन के चंडीगढ़ प्रवास के दौरान मिले फीडबैक के बाद अब हरियाणा Congress के नवनियुक्त प्रभारी दीपक बाबरिया ने यह फैसला लिया है। विधायकों और नेताओं से मिले इनपुट्स के बाद बाबरिया अब दिल्ली में भी फीडबैक लेंगे। इसके लिए उन्होंने कुछ नेताओं से वन टू वन यानी केस डायरेक्ट मुलाकात की है। इसके बाद अब उनको दिल्ली तलब कर लिया, यानी वहां पर वो बात करेंगे। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी का संगठन बनने के बाद तो Congress के संगठन की हर कोई बाट जोह रहा है, चाहे बात की जाए कांग्रेसी नेताओं की या फिर बात करें विपक्षी दलों की, सभी देखना चाहते हैं कि Congress कितनी जल्दी ये तैयार अपना संगठन कर पाती है, क्योंकि पिछले नौ साल से बिना संगठन के ही काम कर रही है Congress पार्टी। नमस्कार, स्वागत है आपका एसएनए में। एसएनए भारत आज Haryana आज का वो शो है जिसमें हम खबरों का विश्लेषण करते हैं, यानी स्पेशल न्यूज एनालाइज करते हैं। और आज का एसएनए किस पर है? आज का एसएनए Congress की संगठन की गुटबाजी पर ही है। पार्टी के सूत्रों के अनुसार गुटों की एक राय बनाने के लिए वर्तमान में केंद्र स्तर पर लटकी संगठन लिस्ट को रद्द कर दिया गया है। अब उसे नए सिरे से भी तैयार किया जाएगा या फिर इसे ही लागू किया जाएगा, ये अभी नहीं कहा जा सकता। पार्टी विधायकों ने प्रभारी दीपक बाबरिया से गुटबाजी को लेकर चिंता जताई थी। और वो कौन-कौन से विधायक थे जिन्होंने चिंता जताई? विधायक वरुण मौलाना, शैली चौधरी, प्रदीप चौधरी, मेवा सिंह आदि ने बताया था कि पार्टी में यदि जल्द से जल्द गुटबाजी खत्म नहीं की गई तो दो हज़ार उन्नीस की तरह ही दो हज़ार चौबीस में भी Congress का वही हश्र होगा, चुनाव हार जाएंगे। उन्होंने स्पष्ट किया है कि हरियाणा में Congress का संगठन होना बेहद ही जरूरी है, उसके बिना, संगठन के बिना पार्टी अधूरी है। हरियाणा Congress में अभी चार गुट चल रहे हैं जिसका हर कोई जिक्र भी करता है। हरियाणा Congress में अभी चार गुट है। इसमें पूर्व cm bhupinder singh hooda के साथ ही राज्यसभा सांसद रणदीप सुरजेवाला, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और छत्तीसगढ़ में पार्टी प्रभारी कुमारी शैलजा, पार्टी नेता और विधायक किरण चौधरी के नामों को प्रमुखता से लिया जाता है। यानी ये चार बड़े चेहरे हैं जो अलग-अलग अपना ढपली, अपना राग अलापते हैं। हालांकि इन गुटों में सबसे ज्यादा प्रभावशाली कौन है? bhupinder singh hooda, जो दस साल मुख्यमंत्री रहे और उनकी शीर्ष नेतृत्व तक, आला कमान तक भी अच्छी पैठ है, पहुंच है। उन्होंने संगठन के नाम पर हरियाणा में अध्यक्ष के रूप में चौधरी उदय भान की नियुक्ति कराई थी। यही कारण है कि आए दिन उन पर मजबूर अध्यक्ष के आरोप दूसरे गुट के नेता लगाते हैं।
आपको बता दें कि हरियाणा में मीटिंग के दौरान दीपक बाबरिया ने अन्य दलों का भी फीडबैक लिया, यानी अन्य दलों की क्या स्थिति है उस पर उन्होंने चर्चा की है। हरियाणा में सत्तासीन बीजेपी, जेजेपी के साथ ही आम आदमी पार्टी और आईएनएलडी के प्रमुख चेहरों पर चर्चा की। बाबरिया ने इसके बाद पार्टी नेताओं को कुछ दिशा निर्देश भी दिए हैं। साथ ही विपक्षी नेताओं से लड़ने के लिए एकजुट होने का मंत्र भी दिया, यानी सलाह भी दी है। 2019 में टिकट बंटवारे का उठा मुद्दा, यानी कि इस मीटिंग में जो 2019 में टिकटों का आवंटन हुआ था उसका भी जिक्र चला। हरियाणा Congress की इस अहम बैठक में सभी गुटों के नेताओं ने एक दूसरे पर जमकर आरोप प्रत्यारोप लगाए। सुरजेवाला, किरण चौधरी और शैलजा ने पूर्व सीएम पर एकाधिकार का आरोप लगाया। वहीं bhupinder hooda ने भी 2019 में टिकट बंटवारे को लेकर सवाल किए। उन्होंने कहा कि 2019 में ही Congress की सरकार बनना तय था, लेकिन हमारे स्तर पर ही गलती हुई, जिसका आकलन आज जरूरी है, वरना तो वही हालात पैदा हो सकते हैं, Congress फिर से पिछड़ सकती है। अनुशासन को लेकर bhupinder singh hooda ने भी साध दिया निशाना। जब सभी उन पर हमलावर थे तो उन्होंने भी हमला किया। पूर्व सीएम bhupinder singh hooda ने कहा कि जो लोग चौधरी उदय भान को प्रदेश अध्यक्ष मानने से इनकार करते हैं, वह किस मुंह से अनुशासन का दम भरते हैं। उन्होंने कहा कि उदय भान को Congress हाईकमान ने प्रदेश अध्यक्ष बनाया है, ऐसे में उनके खिलाफ होने वाली टिप्पणियों को भी अनुशासनहीनता माना जाना चाहिए। बार-बार पार्टी को नुकसान पहुंचाने वाली गतिविधियों और बयानबाजी करने वालों को अपने भीतर झांकना चाहिए। कहीं ना कहीं उनका इशारा किरण चौधरी, रणदीप सुरजेवाला या फिर कुमारी शैलजा की तरफ था। उनको नसीहत देना चाहते थे और वो अपना काम बखूबी कर गए। इस दौरान बाबरिया ने हरियाणा Congress में सीएम फेस को लेकर भी स्थिति स्पष्ट की। उन्होंने कहा कि बीजेपी की स्ट्रेटजी को लेकर उन्होंने ये कहा कि भाजपा कौन सी स्ट्रेटजी से bhupinder hooda को टारगेट कर रही है, मैं नहीं जानता। शायद उनको लगता है कि bhupinder singh hooda Congress का चेहरा है, लेकिन उसका अंतिम फैसला तो हाईकमान करेगा। यानी कि बाबरिया एक तीर से दो शिकार कर गए। उन्होंने कहीं ना कहीं इस बात को का भी खंडन कर दिया कि bhupinder singh hooda ही सीएम फेस है या आने वाले वक्त में bhupinder singh hooda ही चीफ मिनिस्टर बनेंगे। इस बात को उन्होंने इनकार कर दिया, क्योंकि ये बात कौन कहता है, ये हाई कमान नहीं कहता, ये आम जनता या विपक्ष नहीं कहता, ये उनके चाहने वाले, उनके समर्थक हैं। वो कहते हैं कि bhupinder singh hooda ही अगला सीएम है। कहीं ना कहीं इसी तौर पर उनको प्रोजेक्ट किया जाता है। जो दूसरे दल, जो दूसरे नेता है, उसी दल के जो दूसरे धड़ों के नेता है कुमारी शैलजा, इस बात से हमेशा इनकार करती आई है। लेकिन प्रभारी खुद अपने जुबान से उसे इनकार नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने दूसरे दलों का नाम लिया। सख्त और स्पाट ये संदेश वो देकर चले गए कि आला कमान जिसको चाहेगा वो सीएम बनेगा। भूपेंद्र सिंह हुड्डा आज सीएम नहीं है। कहीं ना कहीं जो गुटबाजी थी, जो धड़ेबाजी थी, उस पर विराम लगाने की उन्होंने पुरजोर कोशिश की, जो एक प्रभारी का काम भी होता है, वो काम उन्होंने बखूबी किया। पहले दिन जमकर हंगामा हुआ, जैसा कि मैंने बताया उनके प्रवास दो दिन का था, पहले दिन हंगामा हुआ। हरियाणा Congress की अहम बैठक के पहले दिन पार्टी के नए प्रभारी दीपक बाबरिया के सामने ही खूब हंगामा हुआ। पार्टी के नेता एक दूसरे पर कीचड़ उछालते रहे, उनके खिलाफ नारेबाजी करते दिखाई दिए। इस दौरान कुमारी शैलजा बीच में ही बैठक से निकल गई थी। समर्थकों ने उनके नाम के भावी सीएम के जो नारे लगाए थे। मीटिंग में नारे लगना कोई गलत नहीं, ये प्रभारी ने कहा। बैठक के बाद Congress प्रभारी दीपक ने नारेबाजी पर प्रतिक्रिया दी थी। उन्होंने कहा कि नारेबाजी को मैं ज्यादा तवज्जो नहीं देता, नेताओं के समर्थक करते रहते हैं इस तरह की नारेबाजियां, लेकिन मीटिंग में नारेबाजी करना बिल्कुल गलत है। उन्होंने ये कड़ा संदेश दिया कि पार्टी की यूनिटी को बरकरार रखना बहुत जरूरी है। इसके साथ ही छोटी-छोटी बातों को लेकर मीडिया में चले जाना यह सही नहीं है। जो भी कोई यह करता है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की सिफारिश की जाएगी। यानी कि कहीं ना कहीं गुटबाजी को खत्म करने के लिए कड़ा संदेश उन्होंने दिया कि जो हर बात को अपने साथी नेता की बात को लेकर मीडिया में चले जाते हैं, उनके खिलाफ अनर्गल बयानबाजी करते हैं, उसको भी उन्होंने अनुशासनात्मक कार्रवाई का डर दिखाया। यानी विराम वो लगाना चाहते हैं गुटबाजी का, धड़ेबाजी का, जिससे Congress का नुकसान हो रहा। संगठन को लेकर उन्होंने कहा कि संगठन बनाना, ग्रास रूट तक कनेक्टिविटी बनाना जैसा काम है। उन्होंने कहा कि राज्य में परिवर्तन लाना है, इसको लेकर सभी Congress नेताओं ने सहमति जता दी है। पार्टी आदेशों का पालन वो करेंगे। अब वो कितना पालन नेता करते हैं, कौन-कौन सा गुट उनकी बातों से सहमत है और कौन-कौन सा गुट उनको समर्थन करेगा, Congress को मजबूत करने के लिए काम करेगा या फिर अपने आला कमान को आगे करने के लिए वो काम करेगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। राहुल के करीबियों में से हैं बाबरिया। अब आप जान लीजिए कि इतने प्रभावशाली कैसे हैं, क्योंकि वो राहुल गांधी के करीब है। बाबरिया की गिनती Congress के नेता, वरिष्ठ नेता या पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के करीबियों में होती है। पार्टी को एकजुट करना उनके लिए बहुत बड़ी चुनौती होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले 10 सालों में हरियाणा Congress को आधा दर्जन से अधिक प्रभारी मिल चुके हैं, लेकिन कोई ना को टिक नहीं पाया, यानी कोई लंबा नहीं टिक पाया, ना काम कर पाया और ना ही संगठन खड़ा कर पाया। तो इस नाते से दीपक बाबरिया की जिम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है। उनसे बड़ी उम्मीदें भी आला कमान को और खुद Congress को होगी। Congress नेताओं की आपसी गुटबाजी और खींचतान इसकी वजह रही है, यानी कि आपस में खींचतान जो रही वो ही संगठन ना बन पाने की सबसे बड़ी वजह है। यानी कि कहीं ना कहीं जो बड़े नेता हैं, जो बड़े चेहरे हैं Congress के, वो ही Congress को कहीं ना कहीं खराब कर रहे हैं। और इसी से पार पाने के लिए आला कमान ने, केंद्रीय नेतृत्व ने अब दीपक बाबरिया को भेजा है। अब वो अपने मकसद में कितना कामयाब होंगे, कितना वो Congress को आगे ले जा पाएंगे, क्या 2024 को वो सत्ता पर बैठा पाएंगे, ये बड़े सवाल है। आपकी क्या राय है, आप क्या मानते हैं, हमें जरूर बताइएगा। और दोस्तों, अगर आपने Haryana Aaj को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और SNA को लगातार शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। SNA के लिए यशपाल कंचन।